आज मुझे यहां स्वागत करने का आउसर मिला है जो साथ ही विजयी होकर के आए हैं बेश सभी अभिनंदन के अधिकारी है लेकिन जिन लाखो कारकरताओं ने दिन रात परिशम किया है नवनों ने दिन देखा न रात देखी और इतनी भैंकर गर्मी में है हर दल के कारकरताने जो पुर्शार्थ किया है परिशम किया है मैं आज सम्विधान सदन के इस सेंटरल होल से सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ साथियों मेरा बहुत सवभाग्य है कि इंडिये के नेता के रूप में आप सब साथियों ने सर्वसम्मत्य से चून करके मुझे एक नया दाही को दिया है और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ अगर्णाम करके जीवन में एक मैं जवाबदारी का एसास करता हूँ जब दोहजार उन्नीस में इस सदर में मैं बोल रहा था आप समने मुझे नेता के रूप में चुना था और तम मैंने एक बात पर बल दिया था विश्वास आज जब आप मुझे फिर से एक बार ये दाईत को देते हैं इसका मतलब है कि हम दोनों के बीच हम अपस में विश्वास का सेत्व इतनु मजबूत है ये अतूट लिस्ता विश्वास की मजबूत धरातल पर है और ये सबसे बड़ी पूजी होता है और इसलिए ये पल मेरे लिए भाव करने वाले भी है और आप सब के प्रति कितना धन्यवाद करूँ उतना कम है साथियों बहुत कम लोग इन बातों की चर्चा करते हैं साथ उनको शूप नहीं करता होगा लेकिन हिंदुस्तान के इतने महान लोकतंत्र की ताकत देखिए कि NDA आदेश में 22 राज्यों में लोगों ने उनको सरकार बना करके सेवा करने का मौका देखिए हमारा यह एलाइंस सच्चे अर्थ में भारत की असली जो स्पिरिट है जो भारत का आत्मा है भारत की जड़ों में जो रचा बसा है उसका एक अर्थ में प्रतिवीम भाए है और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि थोड़ी नजर करे हमारे देश में दस ऐसे राज्य जहां हमारे आदिवासी बंधों की संख्या प्रभावी रुप से है निरनायक रुप से है जहां इस अबादी आदिवासी की जादा है ऐसे दस राज्यों में से साथ राज्यों में एंडिये सेवा कर रहा है साथ्यों हम सर्वपंत संभाव के हमारे संविधान को समर्पित है और देश में चाहे हमारा गोवा हो यह हमारा नौर्फिस्ट हो जहां बहुत बड़ी मात्रा में हमारे इसाई भाईवन देते हैं आज हम उन राज्यों में भी एंडिये के रूप में सेवा का आवसर हमें मिला साथियों प्री पोल एलाइंस हिंदुस्तान के राजनीतिक इतिहास में और हिंदुस्तान की राजनीति में गडवंदन के इतिहास में प्री पोल एलाइंस इतना सफल कभी भी नहीं हुआ है जीतना की एंडिये हुआ है और ये गडवंदन का बीजये हमने बहुमत हासिल किया है और मैं कई बार कह चुका हूँ शब्द अलग होंगे लेकिन मेरे भाव उसमें एक सातत्य है सरकार चलाने के लिए बहुमत आवशक है लोकतंत्र का वही एक सिध्धान्द है लेकिन देश चलाने के लिए सर्वमत बहुत जरूरी होता है और मैं आदेश वाजियों को यहां सब इस्वाद दिलाना चाहता हूँ कि आपने जिस प्रकार के हमें बहुमत देकर के सरकार चलाने का सवभाग्य दिया है यह हम सब पादाईत को हैं कि हम सर्वमत का निरंतर प्यास करेंगे और देश को आगे ले जाने के लिए हम कोई कोड कसर नहीं छोड़ेंगे साथियों एंडिये को करीब करीब तीन दसक हो चुके हैं यह आज हादी के 75 साल में तीन दसक एंडिये यह सामान निखटा नहीं है विविशता से भरे हुए अपनी लोकतांतरिक और सामाजी ग्रचणा के बीच हुए यह तीन दसक की आत्रा एक बहुत बड़ी मजमूती का संदेश देती है और मैं आज बड़े गर्व के साथ कहता हूँ कि कसी एक समय वो था कि संगठन के कारकरता के रूप में इस एलाइंस का हिस्सा था जो वस्ताओं से जुड़ा रहता था और आज सदन में बैठ करके आपके साथ काम करते करते मेरा भी नाता इसे 30 साल ना का रहा है और मैं कह सकता हूँ हकीकों तो के अधार पर कह सकता हूँ यह सबसे सफल एलाइंस है हम गर्व से कहता है कि पांच साल का टर्म होता है इस एलाइंस ने तीस साल में से पांच पांच साल के तीन टर्म सफलता पुर्वक पार किये हैं और एलाइंस चौथे टर्म में एंटर कर रहा है साथ्यों इस बात को जो राजलीती के विश्यशज्य है अगर मुक्तमन से मुक्तमन शद्द बहुत महत्पका है वे सोचेंगे तो पाएंगे कि एंडिये कि सत्ता प्राप्त करने का या सरकार चलाने का कुछ दलों का जमावड़ा नहीं है यह राश्ट्र प्रथम की मूल भावना से नेशन पर्थ्ट्रप्रपी कमिटेड वैसा यह समूव है और पीस साल का लंबा कालखन शुरू में शायदे एसेंबल हुआ होगा लेकिन आज मैं कह सकता हूँ कि भारत के राजनितिक व्यवस्था में एक और्गेनिक अलाइंस है और यह मुल्य स्रदेय अटल्य वहरिवाजपाई श्री प्रकाश सिंग्जी बादल श्री बाड़ता भाकरे श्री जॉर्ज फनाडीच श्री शरद्यादव अंगिनत नाम में कह सकता हूँ इन लोगों ने जिस बीश को बोया था वो आज भारत की जनता ने विश्वास का स्विंचन करकर के इस बीश को बटबुक्ष बना दिया है और हम सब के पास ऐसे महान नेताओं की विरासत है और हमें इसका गर्व है बिते दस वर्षों में हमने एंडिये की उसी विरासत उसी मुल्यों को लेकर के निरंतर आगे बढ़ने का और देश को आगे बढ़ाने का प्रयास किया है जयते मैंने कहां मुक्त मन से राजनीती के विश्लसा करेंगे तो देखेंगे कि एंडिये का जो लोग दिखते हैं न उसमें कॉमन चीज नजर आती है और वो है गुड गवर्णनस इन सबने अपने अपने समय में अपने अपने कारकाल में जब जब जहां सेवा करने का मुका मिला है गुड गवर्णनस इस देश को दिया है और इस पकार से एंडिये एक पकार से एंडिय कहते ही good governance यह अपने आप परियायवाची बन जाता है साध्यों हम लोगों के सभी के कारकाल में चाहे मैं गुजरात में रहू हो रहा हूँ या बाबु हमारे आंदर में रहे हो या नितिजिने बिहार के लिए भरपुर सेवा की हो हम सब के अंदर केंद्रबिंदु में गरीब का कल्यान केंद्रस्थ रहा है और देश ने एंडिये के गरीब कल्यान के गूड गवर्णनस के दस साल को देखा है इतना नहीं मैं कह सकता हूँ देश ने से जीया है जनता जनारणने सरकार क्या होती है सरकार क्यों होती है सरकार किसके लिए होती है सरकार कैसे काम करती है इसको पहली बार अनुभव किया है वर्णन जनता और सरकारों के बीच में एक खाई की व्यवस्था ही बनी हुई थी हमने उसको पाट दिया है हमने सबका प्रयास का मंत्र देश को नई उचाई पर ले जाने के लिए चरितार्थ करके देखा है साथियों एंडिये सरकार में हम अगले दस साल में मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूँ अगले दस साल में गुट गवर्नांस विकास नाहरीकों के जीवन में quality of life और मेरा व्यक्तिकर दुर्प से एक बहुत बड़ा ड्रीम है मैं लोग तंतर की समरुद्वी को जब सोचता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि सामान्य मानवी के जीवन में से और खास करके मध्यमबर्ग उच्य मध्यमबर्ग उनके जीवन में से सरकार की दखल जितनी कम हो उतनी लोग तंतर की मजबूती है और आज के टेकनोलोजी के यूग में बहुत आसानी से हम वरना एक दिन में दस काम हो तो दस अलग अलगो सारी चीज़े मांगेगे हैं हम बडलाब चाहिए गूड़ ग्रवेनस का एक ये भी अक महत्त्रकून पहलू है विकास का नया अध्याय लिखेंगे गुड़ ग्रवननर्स का नया अध्याय लिखेंगे जनता जनारदन की यद्यार मिनुत आप two time यार करके रहेंगे साथ एंडी एक मैं और मैं अगर विस्तार से कहूं तो सदन में किसी भी दल का कोई भी जनव प्रतिनीदी होगा मेरे लिए सब बराबर है जब मैं सबता प्रयास की बात करता हूं तो मैं सदन में भी चाहिए वो लोग सभाओं या राच्वाओं हमारे लिए सब बराबर है और यही एक भाव है जिसके गारण तीच साथ से एंडी एलाइंस मजबूती के साथ आगे बढ़ा है अपना पराया कुछ नहीं है सब को गले लगाने में हमें कभी कोई कमी नहीं रखिये हैं उसी का प्रणाब है कि जनता का विस्वाद भी जीत पाते हैं साथियों हमने दो हजार चोवी समय जिस टीम भावना से काम किया है और ग्रास्रूट लेवल पर किया है सिर्फ फोटो आप किर्दान ने तक मिल करके हाथ हिलाएं और तुम तुमारे रस्ते में मेरे रस्ते ऐसा नहीं ग्रास्रूट लेवल तक सबने मिल करके यह जो काम किया है और उसी ने हमें और गेनिक एलाइंस का सामर्त दिया है एक दूसरे का सहयोग किया है हर किसी ने यहीं सोजा जहां कम वहां हम अगर तो कमी है तो मैं आऊंगा मैं मैंनत करूंगा लेकिन तुम्हें कमी नहीं रहे दुगा जहां कम वहां हम यहर कारकरताने जीकर के दिखाया है और तभी तो जीत आती है। साथियों, कभी-कभी मैं कह सकता हूँ कि हमारा दस साल का अनुभव है, भारत के हर खेत्र का और भारत के हर नागरिक का जो एस्पिरेशन्स हैं, रीजनल एस्पिरेशन्स हैं, बे और नेशनल एस्पिरेशन्स, इसका एक अतूट नाता होना चाहिए, इसके बीच में हवा तक गुजर न सके, इतना जुड़ा होना चाहिए, तब देश आगे बढ़ाएं। साथियों, इस सुनाओ मैं, मैं कुछ उलेट जुरू करना चाहूँगा, जो मेरी नजरी से मैंने देखा है, दक्षीर भारत में, एंडिये ने एक नई राजनीती की नीव मजबूत किया। अब देखे करना चाहिन तेलंगना, अभी अभी तो इनकी सरकारे बने थी। लेकिन पल भर में ही लोगों का विश्वास तूट गया। ब्रहम से लोग बार आ गए और एंडिये को गले लगा दिया। करनाटक और तेलंगना में दोनों जगाते हैं। साथी और तमिल नाडू, मैं तमिल नाडू की टीम को भी बढ़ाई देना चाहूँगा। और वहां हमारा एंडिये समोह बहुत बढ़ा भी है। और कईयों को पता था कि हम एक साथ एक सीट नहीं लड़ा पाएंगे। लेकि इस लड़ाई में हम साफ रहेंगे। और मैंने बहुत से एंडिये के साथी तमिल नाडू में ऐसे हैं। कि जिनका कोई उमिदवार नहीं था। लेकिन इस जंडे को भूचा रखने के लिए वो जीजान से जुटे थे। और इतलिए आज तमिल नाडू में भले हम सीट नहीं जीत पाएं। लेकिन जिस तेजी से एंडिये का वोटशेर बढ़ा है वो साफ साफ संदेश दे रहा है। कल में क्यान लिखा हुआ है। साथ योग पूड़ी शेरी हो केरला आप केरला है। हमारे सेंकडों काड़करतों के बलिदान की है। UDF हो या LDF हो शायद हंदुस्तान के राजनीतिक जीवन में है। इतना जुल्म एक विचार धारा को लेकर के जीने वा लोगों पर हुआ होगा। तो सिर्फ मैं कह सकता हूँ केरल में हुआ है। जम्मू कश्वीर से भी ज्यादा हुआ है। उसके बावजुद भी सामने कहीं विजय नजर नहीं आता था। उन्होंने परिशम की पराकास्था में कभी पीछे नहीं रहे। पीडियां खपा दी। पीडियां खपा दी। और आज पहली बार सौंसद में केरल से हमारा अफ्रतिनी भी बन क्या है। साथियों अरुनाचल में हमने लगातार हमारी सरकार बनती रही है। और भारी समर्थन से बनती है। सिक्किम में भी हमारे एंडिया की सरकार करीब करीब क्लींशीप के साथ। अरुनाचल क्लींशीप। आंद्र मैं अब बाबु को पूछ रहा था। बोले हिस्टोरी के लिए सबसे हाइस जुट्री है। और जो यहां दिखता है नहीं पवन। यह पवन नहीं आंदी है। आंद्र ने इतना बड़ा हमारे प्रती जन्मत दिया है। हिंदुस्तान के लिए एक सामान्य मानवी की विकास की जीजी विशा है। उसका प्रतिमी है। और महाप्रभु जगनाथ। और मैंने अनुभव किया हमेशा। मैं हमेशा मानता हूँ इस्वर का नेक रूप होते हैं। लेकिन जब मैं प्रगवान महाप्रभु जगनाथ जी को याद करता हूँ तो मैं हमेशा मानता हूँ यह गरीबों के देवता है। और वहाँ जो क्रांती रूप पननाम आया है। मैं इसे एक डिवोलुशन देख रहा हूँ। और मैं इसके साथ कह सकता हूँ कि विक्सित भारत का हमारा जो सपना है। आने वाले 25 वर्ष पहले मैंने 10 साल कहा था। यह मैं 25 साल कह रहा हूँ। आने वाले 25 साल महाप्रभु जगनाथ जी की कृपा से उडिशा देश की विकास क्यात्रा के ग्रोथ एंजिन पर की एक होगा। साथियों, हम लोग जब 4 जून के नतीजे चल रहे थे, मैं तो अपने काम में कुछ वेस्त था। बाद में फॉन्फे नहराज चुरूओ गए। तो मैंने किसी को पूछा यार यह तो ठीक है आकड़े मागड़े तो, मुझे यह बताओ कि EVM जिन्दा है कि मर गया। क्योंकि यह लोग ताई करके बैठे के भारत के लोगतंत्र और लोगतंत्र की प्रक्रिया के प्रदी विश्वासी लोगों का उड़ जाए। और लगातार EVM को गालिज देना। और मुझे तो लगता हुथा कि साइद इस बार वो EVM की अर्थी निक्या जुलू से का लेंगे। लेकिन चार जुन शाम आते आते उनको ताले लग गए EVM ने उनको चुप कर दिया। यह ताकत है भारत के लोगों के। यह ताकत है भारत के निस्पत्ता की। यह भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की। चुनावायों की। और मैं मानता हूं कि यह आशा करता हूं कि पांच साल तो अब EVM साइद मुझे नहीं सुनाई देगा। लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से साइद EVM को लेकर करके नाजनी की चुरुआत करीगे लेकिन के सुतरे के दबाव लाए बहुत कावब है अब देखिए चुनाओ के समय मैंने पहली बार देगा साइद हर तीसरे दिन इलेक्शन कमिशन के काम में रुकावट आए इसके लिए सुप्रीम कोड के दरवाजे खट-खट आए गए पार्टी पार्टी के अप्रिकेशन और एक ही टोली थी और लोग तंतर के प्रतिक दिन का भरो भार अभिस्वास ऐसे लोग सुप्रीम कोड का उप्योग करते हुए कैसे रुकावट डाले इसका अंदिरंतर प्रियास करते रहे और चुनाव आयोग की ताकत का एक बड़ा हिस्सा अधालतों में इस पी कबर्स में चुनाव के पी कबर्स में यहने कितनी निराशा लेकर के यह लोग मैदान में आये थे कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो ताकि चुनाव के कोई भी परणाम आए हम दुनिया के सामने भारत को भी बद्नाम कर लें यह शडियंतर का हिस्सा था दो तो और कभी भी देश उनको माप नहीं करेगा साथियों इंडी गड़बंदन वाले हैं जब इवी इन का विरोध करते हैं तो मैं सिरफ एक चुनाव के रूप में नहीं देखता हूं मैं मानता हूँ लोग मन से पिछली शताबनी के सोच वाले लोग है वे टेकनलोजी को हम महत्व न समतने हैं तेकनलोजी सुखार करने को त्यार है और यह सिरफ एवी में दिखाई दिया ऐसा ने यूपी आई में दिखाया जब हमने कहा हाँ लोग डिजिटल कि हमें आधार की पद्दी से आगे बढ़ना है अप कैसे मदश कर सकते उस आधार को रोखने के लिए सुप्रीम कौट में बार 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 जा करके परिशानिय पता खांग यह प्रगतिर के विरोधी, आधुनिक्ता के विरोधी, टेक्नोलोजी के विरोधी, इंडी ऐलाइंस हमने देखा है साथ्यों इस देश के लिए यह भी चिंता का विशह है कि विश्व में भारत के लोगतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयास और कितना एक्स्ट्रीम है मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूँ, कि हम मदर अब डेमोक्रेसी है और यह दुनिया में जाकर बता रहे हैं, नहीं नहीं हमारे देश में तो डेमोक्रेसी हैं कुछ नहीं को मोदी बैठ गया है यह चाय बेजने वाला यहां पहुंच कैसे गया, कुछ तो गड़बड़की होगी यह जो इनकी मनस्रिती है भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रतिय अविस्वास परदा कड़े का जो उनका शड़ियंत्र है मैं मानता हूँ कि अब दुनिया भी भारत के लोकतंत्री की विविदता, विशालता, व्यापकता, गहनता, इन सब को भी जानने समझने के लिए आकरशित होगी ऐसे इस चुनाव के नतीजे में देख रहा हूँ साथियों जब दोजार एक तारीकों मत्दान पूरा हुआ है और चार तारीकों काउंटी इस बीच की चीजों को आप देखिए योजना बत तरीके से देश को हिंसा की आग में जोकने क्या भाशा बयान दिये जाए यहाँ इखटे होना, यहाँ पहुंचना, यहाँ करना कुछ लोग इस चीज को गंबीर नहीं लेते हैं, लेकिन यह बहुत गंबीर है, आप भारत के लोकतंत्र को पहले उसकी ववस्ता को अनाधर करते हो, अब परिणाम आने से पहले ऐसा माहोल बना दो, कि बस आग लगा देंगे हर प्रकार जिन शब्दों का अर्थ यही निकलता है, कि उन्होंने देश को उस दिशा में ले जाने का प्रयास किया था, लगातार देश को गुमरा करने का प्रयास किया गया, देश के लोकों को बाटने का प्रयास किया, हरे चुनावे के ऐसा लोकोत सब होता है, कि जादा से ज़्यादा लोगों को हम जोड़े हैं तोड़ने के लिए नहीं होता है लेकिन हर प्रकार से कोशिश यहीं की गया है कि साथियों कि मैं मानता हूं कि दोहजार चोबिस के लोकसभा के चुनाव के जो नतीज़ है हर परामिटर से देखेंगे दुनिया यह मानती है और मानेगी कि यह एंड ये का महा विजय है और आपने देखा दो दिन कैसा चला है जैसे हम तो हार चुके हैं गए चारो तर यहीं दिच्टा था क्योंकि उनको अपने कार करता हूं का मोरल हाई करने के लिए ऐसे कालपनी परेव यह करने पड़ रहे हैं और साथियों गढ़बंदन के इतिहास में अगर आंकड़ों के हिसाब से देखें तो यह सबसे मजबुत गढ़बंदन की सरकार है लेकिन कोशिस है की गई कि इस विजय को स्विकार ने करना उसको पराजय के छाया में डुबो कर रखना लेकिन उसके ऐसी चीजों की बाल मुर्ति हो जाती है और हो भी गई लेकिन देशवासी जानते हैं कि नहम हारे थे नहम हारे है लेकिन चार तारिक के बाद हमारा जो व्यहवार रहा है वो हमारी वो पहचान बताता है कि हम विजय को पचाना जानते हैं हमारे समस्कार ऐसे है कि विजय की गोद में उन्माद प्यादा नहीं होता है और नहीं पराजित लोगों के प्रती उपवास करने के हमारे समस्कार है हम विजय को भी पचाते हैं और प्राजित का भी उपवास करने की विक्रूती हम नहीं पाते हैं हमारे समस्कार है अब किसी भी बालक को पूछो कि मैं लोगसभा के चुनाओं के पहरे सरकार की स्की थी तो कहेगा एंडिये 24 के नतिजों के बाल सरकार की स्की बनी एंडिये पर हरे कहां से भई पहले भी एंडिये थी आज भी एंडिये और कल भी एंडिये आप सोचिए दस साल बाद भी कॉंग्रेस सो के आंकेड़ों को नहीं छूपाई और अगर मैं 14, 19 और 24 तीन चुनाओं को जोड़ करके कहूं कॉंग्रेस के तिन चुनाओं जोड़ूं तो इन तीन चुनाओं में जितनी सीटे ने मिली है उससे जाना हमें इस चुनाओं में मिली है और मैं साब देख रहां खाती हों कि इंडी वालों को अंदाज नहीं है वे धीरे धीरे पहले तो डूब रहे थे अब तेज गती से ये गर्त में जाने वाले हैं साथियों इंडी अलाइंस वाले देश के सामान्य नागरिकों की जो समझ है आज भी वो उसके सामर्थे को समझ नहीं पाए या समझना चाहते नहीं है भारत के सामान्य व्यक्ति की भी एक समझ है और जो जमीन से जुड़ा रहता है नहीं वो समझ को छूता है समझता है पैचानता है वो बहान नहीं है साथ में इन लोगों का जो बहवार रहा है चार तारीक के बाद मैं आशा करता था कि भे लोकतंतर का सम्मान करेंगे लेकिन उनके बहवार चाह लगता है कि शायद उनमें ये समस्कार आएं इसके लिए मैं और इंतजार करना पड़ेगा और तो मैं ज़्यादा कुछ कह नहीं सकता है और यह वो लोग है जो खुद की पार्टी के पीम का अपमान करते हैं इसके निर्णों को फार देते हैं खुद के पार्टी को विदेशी में माना आजाए तो उसके लिए चैर नहीं होती थी यह सारे द्रश्य आप देखे हैं ठी अब मैं समझता हूँ कि इन सारी स्थितियों में से हम लोकतंत्र के मजबूतिय और जनता जमाद जनादन के परती आस्था इसको हम साथियों लोकतंत्र हमें सबका सम्मान करना सिखाती है विपक्ष में भी जो सांसच जीत करके आए हैं मैं उनको भी बदाई देता हूँ और मैं पिछले दस वर्थ में एक चीज मिस कर रहा था कि डिबेट, पार्टिसिपेशन, क्वालिटी अब डिबेट मैं मिस कर रहा हूँ, लेकिन मैं आशा करता हूँ कब इस नया जो सदन बना है, वो कमी मुझे खलेगी नहीं, शायद हमारे साथी भी राष्ट हीत की नियत के साथ सदन में आएंगे और भने वो विपक्ष में बैठे होंगे लेकिन राष्ट के विपक्ष में नहीं है, हमारे विपक्ष में राष्ट में हम सब एक ही तीस हमें है राष्ट में हमारे कोई पक्ष विपक्ष नहीं है, राष्ट में हमें एक साथ करोड है और मैं आशा करता हूँ कि वो राष्ट हीत की भावना को लेकर के सदन में आएंगे सदन को समरुद भी देने में अभी कुछ न कुछ योगदान करेंगे सथ्वे 24 का जनादेश एक बात को बार बार मजबूती दे रहा है बार बार मजबूती दे रहा है कि देश को आज के वातावर्म है सिर्फ और सिर्फ एंडिये पर ही भरोसा है और जब इतना अतूट विश्वास है इतना भरोसा है तो स्वाबाविक है देश की अपेच्छाएं भी बढ़ेगी और मैं इसे अच्छा मानता हूँ और हम सबका करतबी भी मानता हूँ और इन अपेच्छाओं को पूर्ण करने के लिए और मैंने पहली भी कहा था है कि दस्वर्थ हमने काम किया है वो तो ट्रेलर है और वो मेरा चुनावी वाक्या नहीं था यह मेरा कमिट्मेंट है हमें और तेजी से और विस्तार से और तेज गती से देश के आकांशाओं को पूर्ण करने में रत्ती भर्मी विलम नहीं करना है जनता जनारण चाहती है हम पहले से ज्यादा डिलीवर करें जनता चाहते हैं हम खुदी हमारे पुराने रकोर्ट तोड़े और मैं साथियों एक तरफ एंडिये रखो दूसरी तरफ भारत के लोगों के सपने और संकल्पों को रखो तो मैं कहूंगा एंडिये न्यू इंडिया डेवलप इंडिया एस्पिरेशनल इंडिया और इसी केस इसी सपने और संकल्पों को पुरा करना यह हम सबका संकल्प भी हैं कमिट्मेंट भी हैं और हमारे पास रोड मैप भी है साथियों एंडिये ने हमेशा करप्शन फ्री रिफाम ओरियेंटेट स्थीर सरकार बेश को दिये हैं जब जब हमें अवसर मिला हम लोगों ने काम किया है उसके सामने कॉंग्रेस नेत्रूत वाली यूपिये अब उन्होंने पुरानी अपनी छबी सुधारने के लिए नाम बदल दिया लेकिन पहचान गोटालों की है आए दिन गोटाले यही पहचान दही है और नाम बदलने के बावजुद भी देश उनके गोटालों को नहीं भुला है उनको नकारा और और मैं कह सकता हूं साथियों इन्डी एलाइंस वालों ने एक व्यक्ति का ओपोज करने के बन पॉइंट एजेंडा के कारण देश की जनता ने उनको ही ओपोजिशन में बिठा दिया है एए एए बिठ्सित भारत इस संकल्प को लेकर के चुनाओं में गया था देश के लिए सकारात्मक्ष सोच को लेकर के गया था देश की युवाश शक्ति के सामर्थे का समझ करके नए अवसरों को लेकर के देश को आगे बढ़ने की बात लेकर के गया था जब हमारे सामने जो लोग पे भरम पहलाना जूट पहलाना यही गुमरा करने वाले काम यही करते रहे थे अब एंडियो और उनका का देखें इवन नामांग कर जाएंगे तो भी आपको देखेगा उनका चुनाव प्रचार उनका नामांगा था हम लोगों का एक एक दरष्य देख लीजिए और उनका एक एक दर्ष्य देखी कितना बढ़ान तरह है हर चीज में उनका करेक्टर द आज्यों में वह आपस में लड़ते रहे हैं चुनावी जंग में एक दूसरे की पीट में चुरा बहुंकते रहे हैं कभी उन्होंने कहां कि यह तो हमारे वैचारी के ऐलाइंस हैं वह विचाम लेवल पर ठीक है बागी नीचे तो हमारा अपना हम तयार करेंगे और अब फिर हम तो सीट के आधार पर एलाइंस करेंगे टोटल नभी करें यह भी खेल खेला और अभी अभी तो चुनाव कुनाव शुरू कर दिया कि यह तो हमारा एलाइंस लोग सबागे चुनाव के लिए इसाब बाद में नहीं है यह भी शुरू कर दिया याने मैंने बहुत पहले क कि आप देख लेना चार जुन के बाद बिख्राव शुरू हो जाएगा और वो शुरू हो चुका है इसका मटलब यह हुआ कि वो सिर्फ पर सिर्फ सत्ता सुख के लिए एक दुसरे का साथ देने की कोशिश करते थे लेकिन उनमें उनका अगर स्वार्त निश्टित होता त करना नहीं देना एक करक्टर था साथियों यह लोग कितने ही बड़े चूठे बोलते रहे हैं और आप देखिए चुनाव के समय उन्होंने देश के सामाने नागरी को गुम्रा करने के लिए जो परचियां बाटी कि यह देंगे और वो देंगे और टिकना देंगे फलाना दो दिन से मैं देख रहा हूं कि कॉंग्रेस के दफ्तरों पर लोग कतार लगा के खड़े हैं कि यह परची हैं एक लाग रुपिया कोहां है लाओ भई मांग रहे हैं लोग याने आपने जनता जनादन के आखों में कैसा उनको ब्रमित किया कैसी आख में धूल जोग दी त और अब उसको धका मारा जा रहा है डंडे मारे जा रहा है वहां से निकाला जा रहा है अब इस प्रकार का चुनाओ यह अपने आप में देश के गरीबों का अपमान है हमारे देश के सामान्य नागरी को का अपमान है और कभी भी देश ऐसी हरकोतों को न भूलता है नहीं क कभी माप किये बिना माप माप को भी करता है साथ यह हमारे लिए संतोस की भावत है कि हमें कमिट्मेंट से काम कर रहा है दस साल में हमने पचीस करोड गरीबों को गरीबी से बाहर निकाला है गरीब कल्यान का एक सुरक्षित मजबूत कवच दिया है हमने उसको और उसके अंदर भी एक नए एस्परेशन पाता हुए है कि हां अब मुझे गरीब नहीं रहना है और उसके लिए मुझे से जो हो सके हैं मैं हर अवसर का फायदा उठाऊंगा तीन करोड घरीबों को घर यह ऐसे कहने का अकड़ा नहीं है जी कितनी महनत पढ़ती है मुझे मालू है लेकि हम सफलता पुर्वक इसको कर पाए है चार करोड लोगों को दे चुके हैं तीन करोड का हम संकल्प लेकर के आज से आगे बढ़ेंगे यह यह भी हम्मत है कि चार करोड देने के बाद जिन परिवारों का विस्तार हुआ है जरूरत पड़ी हैं और राज्यों की भी उसमें इच्छा है तीन करोड नए घर बनाने का संकल्प सत्तर वर्ष के आउसे उपर के वेक्तियों को नागिलकों को पांच लाग रुपे तक इलाज के लिए मुफ्ति इलाज की गवस्ता मुद्रय उद्दा के तहट हमारे नवजवानों को कारोबार के लिए बिस लाग तक करें उनकी बैंक से उनको लोन मिले इसकी ववस्ता यह मैं समता हूं कि वाइदा हमारे पीसरे कारकाल की गरंटिया सब मैं तो भी बताता नहीं हूं लेकिन इन गरंटियों के प्रति हम कम हमी नहीं रखेंगे साथियों गरीप का ससक्तिकर और मिडल क्लास को सुवीधा यह हमारी प्राफ्पिक का है क्योंकि मध्यंबर्ग अब इस देश का एक बहुत बड़ा चालक बढ़त है भारत की ग्रोस स्टोरी में यह ऐसे ऐसे नए फोर्सिस में देख रहा हूं जो हमार हमारी बहुत बड़ी शक्ति बनने वाले हैं और इसलिए हम उस पर भी उतना ही और मिलका की बचत कैसे बढ़े सेविंग कैसे बचे बने उसके लिए उसके क्वालिटी अफ लाइफ के लिए हम क्या कर सकते हमारी योजराओं का विस्तार कैसे किया जाए हमारे निती नियमो में बड़लाव कैसे किया जाए उस पर भी हमाने जिवालत दिनों में काम चारते हैं साथियों पंचाय से पार्लामेंट तक हमारी नारी शक्ति की सक्रिय भागीदारी है यह हमारा कमिट्मेंट है और हमने हमारे पिछले कायरकाल में नारी शक्ति बंदन अधिनियम करके उस बात को हमने आगे बढ़ाया है और वो दिन दूर नहीं होगा जब हमारे सदन में बहुत बड़ी आजाद में हमारी माता है बहने देश का नेतुरत्व करती भी दिखाई देगी इस पूरे चुनाओं में हम सबसे ज़्यादा महिला उमीदवारों को टिकर देने वाली पार्टी रहे हैं कि हमारी महिला सामस्दों को जो आशिरवाद देश की जिनता ने दिया है मैं इसके लिए विशेश रुप्षुन का आप खायर विश्पता करा हुए और साथ कि आपने देखा होगा जी 20 समीट में दुनिया के सामने एक विशेश लेकर करके हम बड़े आगरत से गई हैं और वह हैं एंपार्मेंट अब विमेंड डेवलप्मेंड अब विमेंड इन सारी बातों तो हम परिशेश हैं हमने एक नया सिफ्ट किया है और हम जी 20 समीट से भी इसको आगे बढ़ा रहे हैं विमेंड लेड डेवलप्मेंट एक बार हमारा इस प्रकार का कमिट्मेंट बनता है तो परिवर्तन बिल्कुल सापने जराता है साथियों एंड ये का ये कारका बड़े फैंसलों का है तेज विकास का है और अब हम समय घवाना नहीं चाहते हैं कि हम पांच नंबर की इकोनामी से तीन नंबर की इकोनामी पर पहुंच रहे हैं और ये खाली पांच और तिन का अंकड़ा नहीं है उसके कारण जो अर्थ वगस्ता का कद बन जाता है वो सामान्य मानवी की आशा अकांशाओं को पूरी करने के लिए सरलता बढ़ जाती है देश के लिए जो जरूरत है वो आराम से पूरी करने का सामर्थ बन जाता है और इसलिए हम उस दिशा में बड़ी कोशिश करके आगे बढ़ना चाहते है राज्यों का सहयोग भी उसमें उतना ही महत्वपूर्ण है और भारत के समिधान ने हमसे जिस प्रकार का दिशांद लेकिन मैंने उसमें आगर रखा है कि कॉम्पेटिटिव कोपरेटिव फैडरलिजम हमारे राज्यों के बीच में भी तंदुर स्पर्दा हो हम अच्छा करने की स्पर्दा करें और उस दिशा में हम आगे बढ़ना चाहते हूं हमने देखा है जब कॉम्पेटिटिव कोपर कि बात करता हूं आपने देखा जी ट्वेंटी समीश हम एक जगा पर कर सकते थे हम भी मालाई पहन करके फोटो निकल वा सकते लेकिन हिंदुस्तान के अनेक शहरों में दोसों से ज्यादे मिटिंग हुई और दुनिया भरके निती निर्धार जो कहें जी ट्वेंटी देश होगे वो हिंदुस्तान के कौने-कौने में गए उनके देशों में जाकर भारत की विवित्ता भारत की विशालता इसकी चर्चा कर रहे हैं उनके लिए अस्से रही है हमने तो दिल्ली आकर जिब आपिस जाते हैं पताई ने था कि देश इतना बड़ा है तो यह अपनी एक काम को किया क्योंकि हमारा कोपरेटिव फेडरलिज्म के प्रतिक कमिट्मेंट है एक ऐसा मोडल है जिसमें राज्य भी उतना ही सकरियता से हमारे साथ जुड़े हुए हैं और दुनिया के लिए जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके लिए गवर्नांस का एक ऐसा मोडल प् हाकि हमारे ग्रास्रूट लेवल पर भी जो वीक एरियाद है जहां सुविधाय अभी सामान एवरेज से भी नीचे हैं उसको हम जल्दी से जल्दी उस्टेट की एवरेज तक लाना चाहते हैं देश का रीजन कोई भी ख्षेत्र हो सरवांगे इन्विकास को लेकर घम चले साथियों गत दस वर्ष बैए इंफ्रास्रक्चर के एक शेत्र बैए हमने एक बहुत बड़ा और सोचने में भी बढ़ लाव लाए जब इन पर तो लाई लाए वन्ना हमारे देश में सोजा चलेगा यार बारे एक बार कर लो ना उस साहरे में से बढ़ लाव नहीं है अब पांस साल में हमें गतिशक्ति यह इस प्रकार के ट्रेटफर्म पर जो काम किया है जो काम 6-6-8-8 मैंने तक नहीं होता था वो आज 15-20 दिन में कर सकते हैं से टेकनलोलोजी का उप्योग करके हम क्याब कर रहे हैं और यह जब होता है तो उसका मूल फाइदा देश के नवज भारत दुनिया में लिए कि विश्वक के लिए एक नभानूफेट्टरीं हब के रूपए उपर रहा है और जब मैं विट्रोनीक गूरों राथ सर्विस संद्के में बात नहीं कर रहा हूं मैं पूट प्रसेश्जिंग में भी अधं दुनिया में हम बहुत तैजी से आगे साथ की बात हो स्कील जॉब ऑफर्चुनिटी बात हो आज भारत बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा बढ़ रहा है यह मेरा विश्वास है साथ क्यों मुद्रा योजना ड्रोन दीदी विश्व कर्मा योजना इसने भी नई संभावनाओं को जन्म दिया है साथ क्यों हमारी संस्कूरती हमारी विरासर उसके प्रती हम जीतना ध्यान केंद्र करेगे दुनिया के लिए आकरशन का केंद्र बनेगा और इसलिए हम उन दिशा में और मैं मानता हूं भारत के लिए एक तूरिजा में एक ऐसा एवन्यू है जो गत सताद्दी में हमें कभी आक से लेकर के पीछे के सो साल में कहूं ऐसा आवसर नहीं मिला है जैसा आने वाले 25 साल में मिलने वाला है दुनिया भारत की तरब मुड़ने वाली है अब हमारा काम है इसके लिए आवश्यक व्रवस्ताओं को विक्सित करें हमारी विरासरत के प्रती हम हमारे परियतन का भी कास करते हुए एक बीन-बीन सिच्वेशन का हम फाइदा उठाए और उसमें बहुत अधिक निवेश की संभावनाएं मैं देखता हूं और यह ऐसा क्षेत्र है जितमें हर्स करके लोग कमाते हैं गड़िप से गरीब आदमी भी कमाता है और बड़ी-बड़ी होटल बा यह हमारा याताद जितना बहतर हो और हमारा डिजिचल करेक्टिविटी का जो काम है यह इसके लिए एक बहुत बड़ा पोजिटिव ग्राउंड पहर कर रहा और जिसका फाइदा मिलने वाला है और जो वोकल फॉर लोकल और रीजनल टूरिजम इसको एक बल देने का काम है साथ्यों अब दुनिया एक नए यूग में प्रवेश रही है जिस समय और जोगिक क्रांती हुई है उस समय हम गुलामी के दौर से गुजर रहे हुई है तो और जोगिक क्रांती का जितना फाइदा लेना चाहिए हम नहीं ले पाए है अब एक नया यूग शुरू हो रहा है हरित यूग ग्रीन एरा भारत के पास बहुत संभावना है इसका नित्रूत्व कर देगी और हम इसके लिए आने वाले दिनों में ग्रीन हैड्रोजन की बात हो ग्रीन एनरजी हो या ग्रीन जॉब्स हो या ग्रीन मोबिलिटी हो इन सारे विश्यों को हम इतनी तेजी से आगे बढ़ान चाहते हैं ताकि सहरीत यूग का नेत्रूत्वा दुनिया में भारत का सामर्त सिद्ध कर दें यह हम चाहते हैं साथ यह इसी सिंसेले में इस पांच जून को जब परियावरान दिवस था चार जून को नतिज़ा आ गए तो उसी दिन मेरे मन में विचारा है कि कारकम पांच जून को हमने आरम किया एक पैड मा के नाम हर किसी को मा के प्रति सर्दा होती है और मैं भी देश वासियों को कहूंगा कि आने वाले समय में कभी आपकी माताजी का जन्मदीन हो क्या कोई और सुब दिन हो अपनी मा के नाम पर एक पैड लगाए और मा जिवीत है तो साथ ल सम्मान नहीं है उनकी फोटू रख करके एक पैड लगाए और वो अपनी मा का भी सम्मान होगा और धरती मा के सेवा होगी हम इन दो माता होगे सेवा करें कि जाधियों कि कि एंडिये कि अब भारत कि आइसोलेशन में नहीं जी सकता वैश्विक परिवेश हुए भारत की भूमी का दिनों दिन भहुत बढ़ती चली जा रही है 2014 में जब हैंडिये की सरकार बनी पूरे विश्व में उसी एक पल से एक नया जिग्यासा प्यादा हुई थोड़ी आशा के संकेत उनको नजर आने लगे और फिर उस पर लाओ बहुत बड़ा तेजी से आया और पिछले दस वर्स में भारत ने जिन कामों को बढ़ लिया है आज भारत की छबी विश्व बंधु की बन चुकी है दोस्तों विश्व हमें एक बंधु के रुपे स्विकार कर रहा है और जब दुनिया हमें विश्व बंधु के रुपे स्विकारती है तो हमारी बैस्विक जिम्मेवारियों को भी हमने हमारे आने वाले रोड मैप में महत्वत देना ही होगा और भारत की सफल विदेशनिती ने अच्छे परणाम भी दिये है हमने हर संकट को उस प्रकार से हैंडल किया जिस प्रकार से मानवी मुल्यों को हमने प्राथिकता दी उसका परणाम है कि सामान ने मानुवी के मन में इप विश्व बंधु वाला भाव बहुत मजबूत हुआ और भारत का सेवा भाव का जो करेक्टर है उसको विश्व ने पहचाना है चाहे उक्रेन का संकट हो चाहे अफगानितियान का संकट हो हर हमारे लोगों को बचाना हो हमने किसी भीक में हमने कोई कमी नहीं रखी है और साथ यह समता की कारण भारत में निवेश की संभावना यह बहुत बढ़ने वाली है मैं राज्यों से भी कहूँगा कि आप प्रगति सिल नितियां बना कर रेडी रहे हैं विश्व आज आपके आंगन पे दरवाजे पर दस्तक दे रहा है और जो राज्य जान पष्ट नितियों के साथ आएगा जो राज्य उन कमप्रियां विदेश आने वाई लोगों को ठीक से हैंडल करेगा उसको बेनिफिंट मिलने इवाला है और भारत ने जो नीतिया बनाई है भारत ने जो वातान बनाए है उसका लाप भारत के हर राज़े को मिलना चाहिए और उद्धिशा में हम तेजी से काम करना चाहते हैं साथियों हमने जी ट्वेंटी समिट में देखा है दुनिया का भारत के प्रती नजर्य बढ़ला है जो लोग इन चीजों को मैंनूट ले देखते होगा उनको पता होगा कि जी ट्वेंटी एक प्रकार से कई संकटों से गुजर रहा था उतार चड़ाव आते रहते से विखराव भी नजर आ रहा था लेकिन भारत में जी ट्वेंटी आने के बाद नए प्राण से भर गया है नया सामर्था आ गया है और ये भारत की ताकत है को उसने पुरे विश्व को जोड़ने में जी ट्वेंटी के माद्यम से बहुत मेरा काफी समय विदेश के खरकारों से फोन अभिनेंदर स्विकार करें में गया है और शायद में जेना 14 में 19 में भी ऐसा अनुभव नहीं था जितना इस बाहर फ्लो है दुनिया के करीब करीब अब नाम ले उसने भारत को सुबेशा वेक्तकी है या बात करने के कोशिश क यह यह वैस्वित जो हमारा ताकत है उसका परिचे करवा रहा है और उसके कार में मानता हूं कि वीश्व में हमारा सम्मान और साथ-साथ भारत में निवेश्ट यह दोनों संभावनाएं बढ़ रही है साथ जो हमारे संभिधान का पच्चतरवा बर्ष है हम चाहते हैं कि संभिधान हमारी संभावने संस्ताओं का सरोक्षन भर इसके मातर के लिए है इसा नहीं कोई अदालत में धाराओं क का उप्योग करके काम करने के लिए नहीं है यह हमारी भावना है मारा स्पिरीट है और हमें इस 75 साल को ऐसे मनाना है ताकि हम संभिधान के स्पिरीट को जन जन तक पहुंचाएं हर जन को संभिधान की जो भावना है कर्तवे की भावना है अनेक बात इसे इस बात है उन्सर तत्रतेई समर्पन उसका बढ़े उद्धिशा में हम काम करना चाहते हैं साथियों चत्रप्रती सिवाजी महाराद के राज्याभिशेक के 350 वर्स के उत्सों में देश आजरंगा हुआ है और हम हमारे लिए सबसे बढ़ी प्रेना जो दुश्में राश्ट्र प्रसम की भावन हमें मजबूती देती हैं और इसलिए हम देश में इसी एजेंडर को आगे रखते हुए और जब इसी हमें ये साड़े 300 साल का परवाया है तो हम हमें अपनी पॉलिशी और परफॉर्फॉर्फॉर्मंस और सामान्य मानवी का जीवन बहतर करना है उसमें जरा भी बिलम नहीं करना है साथियों विकास की सारी तैयारियां रोड मैप लेकर को हम चलेंगे ही चल रहे हैं लेकिन साथ साथ हम नए नए साउसद आये हैं कुछ पुराने साउसद है कोई ज्यादा अनुभवी साउसद भी है आप देखते हैं कि इन दिनों पिछले दो दिन से आप टीवी पर देखते होंगे एक भी सच्चा ही मुझी उसमें नजर नहीं आई तो यह कह रहा है को वो कह रहा था सब मैंने कि ज़र पूछो ते जानकर इलाते कहां से गबगवले चला रहे हैं किसी के खाते में कुछ भी डाल करके चल रहा है मतलब यह थोड़े दिन क्योंकि दस साल से ऐसे उसर नहीं मिले हैं तो शायद यह उबाल जड़ा ज़्यादा रहेगा लेकिन आप मानके चलिए जी कि ऐसे लोग कोई पहुंचेंगे बस आप मेरा अच्छा सबंद है मंत्री में आपका नंबर कर सकता हुआ हमें भी पता नहीं होता है यार हो सकता है मिनिस्टर बनने का ही रास्ता होगा तो हम भी गलती से उसका हाथ पकड़ लेते हैं और वो पता नहीं किस खाय में डूब सब्सक्राइब कर दें तो आज कि कई लोग सरकार बनाने में लगे हुए है मंत्री पद बांट रहे हैं पद बांट रहे हैं व्यवस्ता बांट रहे हैं मैं आपसे आगरपुर्व कहता हूं और जो मोदी को जानते हैं यह सारे प्रयास निरर्फ गएवे हाँ भी किसे घब फोर आजाए तो दत पर बेरिफाइ किजिए कि जितने फोन किया है वो सचमुच में ऑथोरिटी हैं अदरबाइस कोई भी कहा है आपको नाम हो गया है सुबह परिवार को बुला दीजिए शपस हमारों में आना है भो गया तो ऐसी घब बाजी करने वाली एक बहुत बड़ी फोज रहती हैं कुछ लोग आदधन करते रहते हैं कुछ लोग मजगा आती हैं लेगए और कुछ बद इराद्य से करते हैं मेरा सभी सांसदों से आग रहे हैं कि हम इन सारे सरियंत्रों का शिकार न बनें दूसरा हमारे जो इंडी अलाइंस वालों ने इस चुनाओं में फेक नूज में एक्सपरटाइज कर लिया है डबल पिएटरी कर लिया हुनों ने वो शायद इसका भरपुरूप्यों करेंगे हम कृपा करके इन चीजों से दूर रहें अफ़ाओं से दूर रहें यह जो टीम बैठी है वो अनुभवी टीम है मुझे भी सही सला देने वाली टीम है और इसलिए टीम मिलकर के बहुत सही निरने करने वाली है कृपा करके ब्रे साथियों विख्षित भारत का संकल पर लेकर करके हम चले हैं तीन नंबर की क्यों में पहुंच रहा है मैं जानता हूं निश्चित रोड में अपके साथ उसको अमपार करने वाले हैं और मैंने पहले भी कहा था कि मेरा पलपल देश के नाम है मेरा पलपल आप लोगों के नाम है मैं 24 by 7 अवेलेबल हूँ हमें मिलकर के देश को आगे बढ़ाना है फिर से एक बार आप लोगों ने मुझे पर जो विश्वास जताया है जो प्यार दिखाया है और जो समर्थन दिया है वाकई मैं मानता हूँ भारत के लोगतंतर के एक बहुत बड़ी ताकत है मैं जीतना आपका भार व्यक्तिकर उतना कम हो और मैं विश्वास दिलाता हूँ कि मैं आपकी आशा आप एक्षाओं को पूरी करने में परिश्व करने में कोई कमी नहीं रखोगा मेरे लिए जन्मा सिर्फ और सरफ वन लाइफ वन मिशन और वो है मेरी भारत माता यह मिशन है 140 करोर देश वासिओं के सपनों को पूरा करने के लिए खब जाना ये मिशन है 140 करोर देशवासियों को 1000 साल की मुसीबतों से जो गुजरी हुई पीड़ी दर पीड़ी है उसे मुक्ति दिला करके सम्मान के साथ भिश्व में मेरा हर देशवासि दुनिया उसे देखे उसका मन कर जाए काश ये हिंदुस्तान का है अरे डेजर मिल जाए तो अच्छा होगा ये मैं स्थिति पादा करना है उसका मन लालाईद होना चाहिए हिंदुस्तानी है अरे याँ जड़ा हाथ में लालू कुछ एनरजी मुझे भी आ जाए मैं देश को इस सुचाए पर ले जाना चाहिए और साथ यो मुझे पक्का भी स्वास से आपका साथ आपका सयोग आपका आनुभव बहुत बड़े परणामों की संभावना इलेकर के आया है लोग सभा का इस गठन उन सभी आकांशाओं को पूरा करेगा मैं फिर एक बार आप सबता रदय से बहुत बहुत धन्यवाज करता हूँ जो एन बड़े के साथी स्वागत करना चाहते हैं वो आगे आ सकते हैं और बाकी भी जो फिर पार्टी के वरिष्ठरनेता भी commence करना चाहते हैं वो आगे आ सकते हैं आपके App School एक सान्थी वरिष्ठच नेता राश्र्वाज यह का इसके बाद मेंगे तो एंडिये के साथ ही कि अभी लड़ों देवनात्र हाँ जो जाओ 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 एंडिये के साथ ही या वरिष नेता जो स्वागत के लिए आए वो एक आगे देरे देरे जा सकते सकते हैं अभी अभी देवा एंडिये के लिए आगे देखाए वो एक आगे अभी आगे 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 अधिय। झाल झाल